आज का हमारा टॉपिक है piston rings. Piston rings क्या होती हैं, यह किस मटेरियल की बनाई जाती है, इनका क्या कंस्ट्रक्शन होता है और यह कितने टाइप की होती है, आज हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। यह हमारा piston है जिसका हाफ मैंने यहाँ पे piston का क्रॉस सेक्शनल व्यू बनाया हुआ है और हाफ इसका मैंने कंस्ट्रक्शन व्यू बनाया हुआ है। इस piston में टॉप थ्री रिंग्स जो हैं ये piston rings कहला जा, कहलाई जाती हैं, जिसमें ऊपर की दो compression ring है जो मैंने यहाँ ग्रीन कलर से शो की हुई है और नीचे की येलो वाली oil ring है जिसे लुब्रिकेशन रिंग भी कहा जाता है। उसके नीचे यह piston गजन पिन के सहायता से कनेक्टिंग रोड से जुड़ा हुआ होता है, जैसा कि आपको यहाँ पे इस पिक्चर में compression ring दिख रही होगी। अब हम समझते हैं कि piston ring को कैसे हम डिफाइन कर सकते हैं। Piston ring हमारी piston के जो ग्रूव्स होते हैं उसके अंदर सेट हो जाती है और यह हमारे एक गुड सील का काम करती है piston और cylinder wall के बीच में। अब हम इसके फंक्शन को समझते हैं कि यह किस, इसके क्या फंक्शंस होते हैं। इसका पहला जो इम्पोर्टेंट फंक्शन है वो ये है कि यह एक सील का काम करती है, यानी यह एक फॉर्म ए सील क्रिएट करती है। अब हम इसे समझते हैं। देखिए, जैसा आपको पता है, ऊपर जब कंप्रेशन होने के बाद एग्जॉस्ट होता है तो ऊपर की जो गैसेस होती हैं वो हाई प्रेशर से नीचे की तरफ ट्रेवल करती है और यह गैसेस हमारी piston और cylinder wall के बीच में से गुजर कर ऑयल पैन की तरफ जाने की कोशिश करती हैं, मगर यह हमारी piston ring होने के कारण यह वापस दोबारा combustion chamber में चली जाती है। जैसा कि मैंने यहाँ पे आपको एक piston ring बना के दिखाई है, यह piston ring और हमारे piston के बीच में दोनों तरफ यानी बाय साइड बाय साइड और वर्टिकल डायरेक्शन में भी गैप होता है और यह हमारी सिलेंड्रिकल वॉल से चिपकी हुई होती है ताकि यह प्रॉपर सीलिंग एजेंट का काम कर सके। अब हम इसका दूसरा फंक्शन समझते हैं। यह हमारे जो piston है यह continuously up and down motion करता है, तो यह piston हमारा डायरेक्टली cylinder wall से कनेक्ट नहीं होता, इसलिए यह इस, इसकी मिनिमम वियर एंड टीयर को जनरेट करती है, यानी minimum wear and tear of piston. इससे हमारा piston minimum wear and tear होता है। अब हम इसका तीसरा पॉइंट समझते हैं। अब हमारी ये जो गैसेस है वो इससे टकराने के बाद वापस क्राउन की सहायता से हमारे piston है हेड, इसके ऊपर डिफरेंट टाइप के इसके हेड होते हैं। जैसे यहाँ पे फ्लैट हेड है, कुछ क्राउन शेप के होते हैं, कुछ हेमिस्फीयर शेप के होते हैं। तो यह गैसेस इन हेड से टकराने के बाद वापस टॉप साइड में चली जाती है और हमारे एग्जॉस्ट वाल्व की सहायता से बाहर निकाल दी जाती है। इस तरह हमारे ये हमारा एक पाथ जनरेट करती है हमारे हॉट गैसेस के लिए, यानी बर्नट गैसेस के लिए। अब हम इसके कुछ मटेरियल को समझते हैं कि यह जो हमारी piston ring है वो किस मटेरियल की बनाई जाती है। यह piston ring हमारी cast iron में कुछ एलॉय डाल के बनाई जाती है, जिसको हम cast iron एलॉय भी कहते हैं। यह एलॉय हमारा मेनली cast iron में सिलिकॉन और मैग्नीज को डाल के बनाया जाता है। अब हम इसमें cast iron में सिलिकॉन और मैग्नीज ऐड कर रहे हैं, जिसके कारण इसके अंदर कुछ इसकी प्रॉपर्टी इंप्रूव होती है। वो प्रॉपर्टी कुछ इस तरह है। जब piston में सिलिकॉन और मैग्नीज होता है तो वह इसकी जो हमारी हीट और वियर कैपेसिटी है उसको एक्सीलेंट करती है, हीट एंड वियर क्वालिटी को एक्सीलेंट बनाती है। यानी हमारा जो piston ring होती है वह हमारी हाई टेम्परेचर को बियर कर सकती है और साथ-साथ उसके अंदर वियर एंड टीयर बहुत मिनिमम होती है। दूसरा, हमारा cast iron नेचर में बहुत ब्रिटल होता है, मगर यहाँ सिलिकॉन और मैग्नीज ऐड करने के कारण हमारे इसके अंदर कुछ इलास्टिसिटी की प्रॉपर्टी आ जाती है। यह बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है piston ring के लिए, क्योंकि इसी प्रॉपर्टी के कारण हम इन piston rings को या फिर oil ring को piston से रिमूव भी कर सकते हैं और इनके ऊपर असेंबल भी कर सकते हैं। अब हम जानेंगे कि यहाँ पे piston rings कितने टाइप की होती हैं। जनरली piston rings हमारी दो टाइप की होती है। एक है हमारी compression ring, जैसे मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर में शो की हुई है, ये हमारी compression ring है। दूसरी हमारी लुब्रिकेशन, जिसे oil ring भी कहा जाता है। अब हम दोनों को एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले हम compression ring को समझते हैं। compression ring है हमारी, ये हमारे सिलेंडर के टॉप पोर्शन पे प्रोवाइड की जाती है। जैसा आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, यह दो हैं टोटल, मगर यह जनरली दो या दो से अधिक भी हो सकती है।
मगर ये हमारी दो या दो से अधिक भी होती है तो वो क्यों होती है, यह क्वेश्चन हमारा रेज होता है। तो देखिए, जब हमारा यहाँ पे एक्सपेंशन होता है, इस एक्सपेंशन के कारण हमारी जो ऊपर की बर्न्ड गैसेस है वो बहुत हाई प्रेशर से नीचे की तरफ डाउनवर्ड मोशन में आती हैं, इनका प्रेशर बहुत हाई होता है। जब compression ring से टकराती हैं तो क्या होगा कि ये सारा का सारा प्रेशर सिंगल एक रिंग बियर नहीं कर सकती, इसलिए हम यहाँ इसे दो या दो से अधिक भी ऐड कर सकते हैं, जिसके कारण हमारा यहाँ प्रेशर डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। अब देखिए, जैसा हमने पहले भी बताया था, यह piston rings हमारी compression ring जो होती है यह हमारा एक सीलिंग का काम करती है, यानी यह हमारी हॉट गैसेस जो होती हैं उनको नीचे crank case में नहीं जाने देती और वापस टकरा के ऊपर की तरफ भेज देती है। इस तरह से हम इसका नेचर देखते हैं ये कैसी होती है। जैसा कि आपको यहाँ पे एक compression ring शो हो रही होगी, यह compression ring नेचर में सॉलिड होती है और साथ-साथ कभी-कभी इसके अंदर कुछ कटिंग ग्रुप्स भी ऐड कर दिए जाते हैं, यानी इसके अंदर हम कुछ स्लॉट्स ऐड करते हैं जिसके कारण कभी जब एक्सपेंशन होता है तो उस समय हीट फ्लो को रोक सके। और यह सॉलिड होती है जिसके कारण हाई कंप्रेसिव स्ट्रेंथ को बियर कर सकती है और हमारी जो गैसेस हैं इससे टकरा कर वापस चली जाती है। अब आप जैसा यहाँ पे देख रहे होंगे, यह रिंग के बीच में एक गैप है, इस गैप को हम रिंग गैप भी कहते हैं या फिर हम इसको हमारा क्लियरेंस गैप भी कहलाता है ये। अब यह देखिए, यह गैप हमारा जो होता है जनरली हमारा लेस देन वन होता है, जो कि 0.075 mm से लेकर देख रहे हैं एक एम एम से भी बहुत कम है, 0.1 mm यानी एक एम एम का भी दसवां भाग तक पर centimetre of diameter of cylindrical के हिसाब से होता है। अब इसे समझिए, यानी एक सेंटीमीटर अगर हमारा डाया है तो हमारा जो गैप होगा वो लेस देन 0.01 mm होगा, और अगर हमारा डाया बढ़ता जाएगा तो उसके हिसाब से ये वैल्यू उससे मल्टीपल होती चली जाएगी। अब हमने जाना यहाँ रिंग गैप क्या होता है। अब हम इसके कुछ शेप्स को समझते हैं, यानी हमारी ये एंड शेप्स हैं। जैसा कि आपको पता है हमारी रिंग्स जनरली बट टाइप की होती है। अब हमारा यह हमारा नॉर्मल जो इंजन होता है उसमें बट वेल्डेड यूज़ की जाती है, जिसका मेन रीज़न ये होता है ये इजी टू कंस्ट्रक्शन होता है और हाई प्रेशर को भी बियर कर लेता है। मगर जब हमारी यह जो हैवी ड्यूटी के इंजन होता है तब हमारा यहाँ पे यह शेप कुछ चेंज हो सकती है, जैसे कि हमारा लैप शेप भी क्रिएट हो सकती है इसके बीच में। ये लैप शेप है, एक दूसरे के ऊपर लैपिंग कर रहे हैं, यानी लैप वेल्डेड भी लैप एंड शेप है, लैप शेप, सॉरी ये वेल्डेड नहीं था, ये बट शेप है।
इसी प्रकार ये कुछ बेवल शेप भी हो सकती हैं इस तरह में, मगर ये दोनों शेप ज़्यादातर हमारे हैवी ड्यूटी के इंजन में यूज़ की जाती है। अब हम समझेंगे कि दूसरी जो टाइप की रिंग है लुब्रिकेशन oil ring, उसको समझते हैं, जिसे हम oil ring भी कहते हैं। ये oil ring क्या काम करती है? देखिए, इस oil ring का मेन काम हमारा ये जो इंजन है, इंजन सिलेंडर है, उसकी जो वॉल है उसको लुब्रिकेट करना होता है, ताकि ये जो सिलेंडर है हमारी रिंग से डायरेक्ट कांटेक्ट में ना होकर एक लुब्रिकेशन फिल्म से कांटेक्ट में रहे, जिसका मेन पर्पस हमारे फ्रिक्शन फोर्स को कम करना होता है, ताकि वियर एंड टीयर कम हो। ये oil ring हमारे फ्रिक्शन को मिनिमम करती है। इस मिनिमम फ्रिक्शन के कारण वियर एंड टीयर कम से कम होती है। दूसरा काम हमारा क्या होता है, जब हमारे इस cylinder wall पे बहुत ज़्यादा मात्रा में हमारा ऑयल अटैच हो जाता है, तब डाउनवर्ड मोशन में यह रिंग हमारे इस एक्सेसिव ऑयल को स्क्रैप भी करती है, यानी इसका स्क्रैप भी यूज़ है। देखिए, जब हमारा, अगर हम इस स्क्रैप फंक्शन को नहीं करेंगे तो क्या डिसएडवांटेज होगी। जब हम इस स्क्रैप फंक्शन को नहीं करेंगे तो हमारा जो यहाँ पे ऑयल है, जो ऑयल पैन की, ऑयल पैन में होता है, वो यहाँ पे कंबशन के दौरान जल जाएगा। इसके जलने के कारण हमारे इंजन के अंदर ऑयल की कमी हो जाएगी। इसलिए हम यहाँ पे एक्सेसिव ऑयल को इस oil ring की सहायता से डाउनवर्ड मोशन में स्क्रैप करके ऑयल पैन में ट्रांसफ़र कर देते हैं। जनरली हमारी ये जो दोनों रिंग होती है, इनका जो टोटल डायमीटर होता है, इनका जो रिंग डाया होता है, वह इस piston के डायमीटर से स्लाइटली लार्जर होता है, ताकि यह हमारे इन दोनों के बीच के गैप को कम कर सके। और अब देखते हैं oil ring का क्या-क्या फंक्शन होता है। तो oil ring हमारा मेनली कूलिंग के पर्पस से भी काम आती है। इसका काम हमारा लुब्रिकेशन करना भी है इंजन को, हमारा एक्सेसिव ऑयल को स्क्रैप करना भी है, और हमारा यहाँ पर कूलिंग इफेक्ट देना है, जैसा भी हमने देखा, और साथ-साथ हमारा क्लीनिंग करना है।